Hello everyone, once again, welcome back to my channel Friends, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Counseling को लेके, साथ ही result कब आएगा, call letter कब आएगा इन सब के बारे मैं आज में आप लोगों को बताऊंगी तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीजे, बलाइकिन को क्लिक कर लीजे और साथ ही आप मुझे इस्टाग्राम पे भी फोलो कर सकते हैं इस्टाग्राम की आईडियो मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एड है कोई भी ग्वारी होता, आप वहाँ भी मुझे से फूच सकते हैं तो आज बात करने वाले सबसे पहले की काउंसलिंग के बारे में जैसा कि पता है कि कल आप लोग का प्रेक्टिकल का एक्जाम था और practical के exam खत्म होने के बाद आप लोग की counselling होनी थी, क्योंकि ये चीज आपके admit card के instruction में ही दिया हुआ था कि exam खत्म होने के बाद counselling की जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मतलब कल exam तो हुआ, लेकिन exam के बाद किसी भी तरह का कोई counselling हुआ ही नहीं, ना कोई documents चे जरूर होगा counselling, और counselling अब जो counselling होगी, वो सिर्फ उन बच्चों की होगी, जो selected होंगे, BFA के लिए, जो आगे round में select होंगे, जो final select होंगे, उन्हीं सब student की counselling होगी, बाकी और सब की नहीं होगी, और counselling होने से पहले, result आएगा आपका, तभी परदा चलेगा कि हाँ, कौ call letter आएगा, then counselling होगी, तो अभी क्या है कि अभी आप लोग वेट कीजिए अपना result का, जैसे result आता है, उसके बाद आप लोग के लिए call letter आएगा, जिसमें counselling date mention होगा, उसके इसाब से फिर counselling होगी, और जो counselling होगी, वो आपका visual art faculty में हो, और यहां पर मैं बता दूं कि 24 क December के पहले ही हो जानी चाहिए, तभी admission हो पाएगी, तो 24 के अंतरगर्थ ही आपका result भी आजाएगा, call letter भी आजाएगा, then admission का process भी चारी हो जाएगा, तो आपको बस update रहना है, इस दोरान अभी से लेके, जल्द ही सारी चीजे हो जाएगी, और जैसे ही जो भी update आएगा, आ call letter आया है, या फिर कब result आया है, जो भी information होगी, आपको तुरंट जरूर मिलेगी, तो बस मेरी channel से जूड़े रहे, मिलती हूँ मैं आपसे next video में अपना ख्याल रखे, नमस्ते and thank you for watching.